प्यारे विद्यार्थियों, मैथमेटिक्स का एक सब्जेक्ट जो है आपका कंप्लीट हो चुका है हाफ ईयरली एग्जामिनेशन का एक ज़िले में। तो चलिए इसके सॉल्यूशन को देख लेते हैं, इसमें क्या-क्या प्रश्न आए हैं और कैसा पेपर रहा है। अच्छा पेपर रहा है और अच्छे क्वेश्चंस आए हैं। इसमें पूरा का पूरा पैटर्न वही फॉलो किया गया है जो मैंने मॉडल पेपर सॉल्व करवाया था। तो यहाँ पे जो पहला प्रश्न है उसकी बात कर लें हम। यहाँ पे जो पहला प्रश्न दिया गया है, परिमेय संख्या तेरह बटे पच्चीस का दशमलव प्रसार कैसा है, शांत है, अशांत है, आवर्ती है, कैसी है। तो हमको सीधा सीधा पता है, अगर शांत होगा तो हमारा जो नीचे वाली यानी कि हर का हम करेंगे तो वो कैसा आ जाएगा, आपको अच्छी तरह से पता है। इसमें 25 देख लेते हैं, ये आपका टू की पावर m इंटू फाइव की पावर एन के रूप में अगर आ जाता है तो आपका क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा। चेक कर लेते हैं 25 को, तो 25 का फैक्टर क्या होगा, 25 का होगा पाँच गुणा पाँच, ठीक है, यानी कि पाँच की घात दो, तो पाँच की घात दो लिख दिया हमने इसको। तो पाँच की पावर टू यानी कि पाँच की पावर एन तो मिल गया, लेकिन टू की पावर एम नहीं मिला। तो टू की पावर अगर एम की जगह हम जीरो यानी कि एम टू, इसमें दो का आया ही नहीं, पच्चीस जब हमने सॉल्व किया तो दो तो आया ही नहीं, इसका मतलब क्या है, दो की पावर शून्य है। और किसी भी संख्या का जब शून्य पावर हो यानी घात हो तो उसका मान एक होता है। तो यानी कि अगर मैं यहाँ पर तेरह बटे पच्चीस को सॉल्व करूँ तो तेरह बटे पच्चीस लिखते हैं, ठीक है, पच्चीस लिखते हैं। इस तेरह बटे पच्चीस को मैं थोड़ा सा नीचे और ले जाता हूँ, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, तेरह अपॉन में पच्चीस को हम कर सकते हैं पाँच इंटू पाँच, ठीक है, और इंटू में टू की पावर ज़ीरो, क्योंकि दो है ही नहीं तो टू की पावर ज़ीरो कर देंगे। तो टू की पावर ज़ीरो का मान मैंने अभी बताया, टू की पावर ज़ीरो का मान एक होता है, तो हम कह सकते हैं तेरह बटे एक इंटू पाँच दो बार है, क्योंकि दो की पावर ज़ीरो का मान एक है तो एक लिख दिया, और पाँच की पावर कितनी है, पाँच गुणा पाँच, पाँच दो बार है तो पाँच की पावर दो, यानी कि ये संख्या जो है हमारी two m into five n के पावर में आ चुकी है। इसका मतलब क्या है कि ये शांत आवर्ती है। जिस बच्चे ने ये पेपर भेजा उसका ये राइट आंसर है ए ऑप्शन। दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्न में एक द्विघात बहुपद नहीं है, नहीं की बात पूछा है तो जहां पर भी x का स्क्वायर नहीं है वो द्विघात बहुपद नहीं है। तो x स्क्वायर यहाँ पे भी मिल रहा है, x स्क्वायर यहाँ पे भी मिल रहा है, x स्क्वायर यहाँ पे भी मिल रहा है, ये सारे के सारे द्विघात बहुपद हैं, लेकिन यहाँ पे x स्क्वायर नहीं है तो हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस बच्चे का डी ऑप्शन भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन में निम्न रेखिक समीकरण युग्म के हल हैं। तो यहाँ पे x plus y equals to four है और x minus y equals to two है, तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। मैंने सारे मॉडल पेपर आपको अच्छे तरीके से सॉल्व करवाए हैं, आप लोगों ने अगर देख लिया होगा तो आपका अच्छा पेपर जाने वाला है, क्योंकि मैंने बहुत अच्छे तरीके से उसको सॉल्व करवाया है। मैं आपको दिखा भी देता हूँ।
आप देख सकते हैं कि राजस्थान बोर्ड ने जो मॉडल पेपर जारी किए हैं, आपके स्कूल वाले बताए या नहीं बताए पता नहीं है, लेकिन राजस्थान बोर्ड ने आपके मॉडल पेपर जारी कर दिए हैं, जिसमें इंग्लिश का सब्जेक्ट है, इसको हमने कंप्लीट सॉल्व करवा दिया है। उसके बाद में हमने आपका हिंदी विषय जो था, इसको भी कंप्लीट सॉल्व करवा दिया था। पूरा का पूरा हिंदी विषय कंप्लीट सॉल्यूशन के साथ में अवेलेबल है। इसके बाद में हमने साइंस जो आपका विज्ञान विषय है, इसको भी हिंदी प्लस इंग्लिश में सॉल्व करवाया था। जो बच्चे हिंदी के हैं वो भी देख सकते हैं, जो बच्चे इंग्लिश मीडियम ले रखे हैं उनको भी हमने ये सॉल्यूशन दिया है। उसके बाद जो संस्कृत आपका विषय है, इसको भी हमने कंप्लीट सॉल्व करवाया है। और आपका मैथमेटिक्स, इसको तो बहुत ही डिजाइनिंग तरीके से सॉल्व करवाया हुआ है, ताकि जो बच्चे बीमार पड़ गए हों, स्कूल नहीं गए हों और कोई भी प्रॉब्लम हो तो इस वीडियो को अगर देखते हैं तो उनका मैथमेटिक्स का कॉन्सेप्ट जो क्लियर हो जाने वाला है। और इसके बाद में हमने Social Science जो अंतिम सब्जेक्ट है उसको भी हमने सॉल्व करवा दिया था हिंदी प्लस इंग्लिश वर्जन में। आगे बढ़ते हैं हम अपने सॉल्यूशन की तरफ। तो इन मैथमेटिक्स को जरूर देख लेना, अगर मैथ का पेपर अच्छे तरीके से आप करना चाहते हो तो इस मैथ के वीडियो को देख लेना। अगर आपको लिंक नहीं मिलती तो आप लिंक के लिए मुझे कमेंट कर सकते हो। कमेंट बॉक्स हमेशा ओपन रहेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं लगता है, एक सेकंड का काम है। आप सीधा सीधा लिख दीजिए, सर टेंथ क्लास की RBSE की लिंक भेज दीजिए या राजस्थान बोर्ड की टेंथ क्लास की लिंक चाहिए, इतना आप ऑप्शन में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे को क्या क्या दिया हुआ है, तो अभी x plus y equals to four दिया हुआ है यहाँ पे क्वेश्चन में, और दूसरा दिया हुआ है x minus y equals to two. इसके नीचे लिखते हैं x minus y equals to two, ठीक है। इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या है, देखो ये y जो है, अभी यहाँ पे डिस्क्राइब करने का इतना मौका नहीं है, इतना समय नहीं है, मैंने पूरा मॉडल पेपर में समझा रखा है कि कैसे करते हैं। चलिए इन दोनों को अगर हम जोड़ देते हैं तो y से y कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि एक प्लस का एक माइनस का, तो y से y कट गया। अब हमारे पास बचा क्या, x plus x, तो x plus x कितना हो गया, टू एक्स हो गया, ठीक है। इसके बराबर में y तो खत्म हो गया, अब हमारे पास बचा क्या, चार प्लस दो, चार प्लस दो हो गया छः, यानी कि x का मान निकालूं तो यहाँ पे आ जाएगा आपके पास में छः बटे दो। अगर मैं इसको काट दूं तो दो एकम दो, दो तीन छः, यानी x का वैल्यू जो है मेरे पास थ्री आ गया। तो x की वैल्यू थ्री आई, तो यहाँ पे हमें देखना है कि x की वैल्यू थ्री किसमें है, बस आपका आंसर निकल जाएगा। यहाँ पे देखो x की वैल्यू फोर है, ये गलत है, x की वैल्यू यहाँ पे टू है, ये भी गलत है, x की वैल्यू यहाँ पर वन है, ये भी गलत है, तो x की वैल्यू यहाँ पे थ्री है, ये ऑप्शन हमारा सही है। तो यानी कि ए ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाता है, बच्चे ने ये भी सही किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, समांतर श्रेणी आठ तीन माइनस दो का सार्वंतर निकालना है, यानी कि आपको कॉमन डिफरेंस बताना है। तो सा-, सार्वंतर निकालने के लिए क्या होता है, पिछले पद में से अगले पद को माइनस कर दो, यानी तीन में से आठ को घटा दो, तो तीन में से अगर मैं आठ को घटाता हूँ तो माइनस का पाँच बचेगा, तो माइनस का पाँच जो हमारा आंसर हो जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पर बिंदु जो है इसके पॉइंट है माइनस फाइव माइनस फोर कौन से चतुर्थांश में होगा, ये आपको बताना है। चतुर्थांश आपने देखा भी होगा, मैं यहाँ पे आपको डिस्क्राइब कर देता हूँ चतुर्थांश एक बार। यहाँ पे आपका ये वाई है, यहाँ पे जो वाई होता है ऊपर वाला प्लस होता है, यहाँ पे एक वाई होता है ये माइनस होता है, यहाँ पर जो एक्स होता है ये माइनस होता है, और यहाँ पे जो एक्स होता है वो प्लस का होता है। अगर हम बात करें यहाँ चतुर्थांश में, तो यहाँ पे वाई भी प्लस है और यहाँ पे एक्स भी प्लस है। अगर यहाँ पे बात करूँ तो वाई प्लस है लेकिन एक्स माइनस है। यहाँ पर नीचे बात करूँ तो एक्स माइनस है लेकिन वाई भी माइनस है। और यहाँ पर अगर बात करूँ तो एक्स प्लस है और वाई माइनस है। आपको क्या संख्या दी गई है देख, ध्यान से देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर माइनस का भी है, ये भी माइनस का, यानी कि एक्स भी माइनस का, ये संख्या पहली वाली एक्स है और दूसरी वाली वाई है। तो एक्स भी माइनस है, वाई भी माइनस है, तो एक्स भी अगर माइनस है और y भी माइनस है तो आपका थर्ड मतलब चतुर्थांश में ये आना चाहिए। तो इसका मतलब हमारा जो ऑप्शन होगा वो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, वैल्यू ऑफ कोस 48 माइनस साइन 42 का मान आपको निकालना है। यहाँ पे जो आपका कोस 48 है और साइन 42 है, इनको हम चेंज कर लेते हैं। कोस 48 को अगर मैं लिखना चाहूँ तो कोस 48 को लिख सकता हूँ कोस 90 माइनस 42। अगर 42 आप 90 में से घटा दोगे तो कोस 48 ही बचेगा। अगर आप 90 माइनस फोर्टी टू करते हो तो फोर, कोस 48 ही बचेगा, ये ध्यान रखना है। और दूसरी चीज़ होता है जो कोस 90 माइनस थीटा होता है उसका मान होता है आपका साइन थीटा। अब यहाँ पे थीटा की वैल्यू क्या रखी है हमने, 42 रखी है, तो साइन थीटा क्या आ जाएगा, साइन 42 आ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे 90 तो आपका थीटा नहीं होता है, ध्यान रखना है। 90 में से जो घटाते हैं वही थीटा होता है। तो यहाँ पे 42 हमारा थीटा है, क्योंकि हमें 48 लाना था तो कोस 90 माइनस फोर्टी टू करूंगा तो मेरे पास ऑटोमेटिकली कोस, जब 90 में से 42 घटाइए तो क्या बचेगा, कोस 48 बचेगा, ठीक है। और एक फॉर्मूला जो हमारा होता है कोस 90 माइनस थीटा बोलते हैं उसको, तो कोस 90 माइनस थीटा को हम साइन थीटा लिख सकते हैं और साइन 90 माइनस थीटा को कोस थीटा लिख सकते हैं। ये हमारा ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला स्टैंडर्ड होता है। इसके लिए मैंने अलग से क्लासेस दे रखी हैं, उसके लिए आप देख सकते हो वीडियोस को। यहाँ पर जो है आप देख सकते हो अगर थीटा की जगह क्या लिखा है मैंने 42, क्योंकि मैंने बताया कि 90 माइनस थीटा होता है, 90 माइनस थीटा होता है, तो 90 माइनस थीटा की जगह क्या है यहाँ पे 42, तो साइन 42 हो गया। तो अब मैं कोस 48 की जगह क्या लिख सकता हूँ, साइन 42, यानी कि मैं लिख सकता हूँ साइन 42 माइनस फिर से आपका क्या है यहाँ पे साइन 42। अगर साइन 42 में से साइन 42 घटेगा तो क्या बचेगा, जीरो बचेगा। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल जो है एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो हमारे को पता है क्षेत्रफल जो होता है पाई आर स्क्वायर होता है। क्या होता है क्षेत्रफल, पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पर हमारे को क्षेत्रफल का जो है मान दे रखा है एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो अगर मैं pi r square equals to एक सौ चौवन लिख दूं, क्योंकि ये हमारा एक सौ चौवन किसका है मान, पाई आर स्क्वायर, यानी कि क्षेत्रफल का मान है। क्षेत्रफल इसी से हम निकालते हैं। यहाँ पे हमारे से क्या पूछा है, त्रिज्या निकालना है, जिसका क्षेत्रफल है ये, उसकी त्रिज्या ज्ञात कीजिए। तो हम यहाँ पे क्या कर लेंगे, बाईस बटे सात कर लेंगे। इसको पाई को क्या लिखते हैं, बाईस बटे सात लिख देते हैं। यहाँ पे क्या है, आर स्क्वायर है, बराबर में क्या है, एक सौ चौवन है। अगर मैं यहाँ से आर स्क्वायर को यहीं छोड़ दूँ, एक सौ चौवन की तरफ ये जो बाईस बटे सात है उसको ले जाऊँ तो क्या होगा, तो मैं आर स्क्वायर को यहीं छोड़ देता हूँ, ठीक है। एक सौ चौवन तो हमारा लिखा हुआ है दूसरी साइड में। अब मैं ये बाईस बटे सात को ले, तो जो बटे वाला है वो यहाँ पे क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा, और जो ऊपर वाला है वो क्या हो जाएगा, भाग हो जाएगा। तो बाईस से आप इसको काट लीजिए, बाईस से एक सौ चौवन जो है सात बार में कट जाएगा, तो मेरे पास आ गया आर स्क्वायर का मान सात इंटू सात, जिसका मतलब हो गया फोर्टी नाइन, ठीक है, उनचास आ गया, आर स्क्वायर का मान उनचास आ गया, ठीक है। तो मैं अब उनचास स्क्वायर हटाऊंगा तो आर स्क्वायर हटाऊंगा तो यहाँ पे क्या होता है अंडर रूट, तो यहाँ पे उनचास अंडर रूट में आ गया, और अंडर रूट को जब हम सोल्व करेंगे तो हमारे पास जो मान आ जाएगा वो आ जाएगा सात, ठीक है। तो हमारे पास सात इसका आंसर होगा, तो यहाँ पे सी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न का बहुलक ज्ञात करो। यहाँ पे मोड हमें निकालना है डाटा का। यहाँ पे अगर हम मोड की बात करें, यहाँ पे कंफ्यूजन क्या है, देखिए आप, चार और पाँच ये दो वैल्यूज़ तो बार बार है नहीं, अब बची हुई है आपका ज़ीरो ज़ीरो भी बार बार नहीं है, तो ये तीन वैल्यू तो ख़त्म कर दीजिए कि ये वैल्यू है नहीं, क्योंकि ये एक ही बार आया हुआ है। अब बच्चा हमारे पास तीन वैल्यू जो दो बार आए हुए हैं, एक भी यहाँ पर एक एक बार दिखाई दे रहा है, दो बार दिखाई दे रहा है, इसी तरह से दो भी दो बार दिखाई दे रहा है और तीन भी तीन बार दिखाई, दो बार दिखाई दे रहा है। यानी कि हमारा जो मोड है वो निकाल ही नहीं सकते जब हमारे पास फ्रीक्वेंसी जो है सेम हो जाए। तो यहाँ पे आंसर ऑप्शन में है ही नहीं, इसलिए हमारा मोड इसमें से नहीं निकलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्न में से कौन सी संख्या किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती है? तो याद रखना किसी घटना की प्रायिकता जो है नेगेटिव नहीं हो सकती, माइनस में नहीं हो सकती और एक से ज़्यादा नहीं हो सकती है। तो एक से ज़्यादा कौन सी संख्या नहीं है यहाँ पर, जो है आपकी माइनस वन पॉइंट सिक्स जो है ये प्रायिकता नहीं हो सकती। माइनस में कभी भी प्रोबेबिलिटी जो है माइनस में नहीं होती है, प्रायिकता जो है माइनस में नहीं होती है। द्विघात समीकरण की घात होती है, द्विघात समीकरण की हमेशा घात जो है दो होती है। अभी मैंने बात करी थी जिसका भी एक्स का स्क्वायर हो वो द्विघात समीकरण होती है, तो इसकी घात दो होती है। अब रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है, बहुपद एक्स स्क्वायर माइनस थ्री के शून्यांक होंगे, तो यहाँ पे हम निकाल सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस थ्री है, इसके शून्यांक निकालने हैं तो हम क्या कर सकते हैं कि एक्स स्क्वायर इक्वल्स टू, यहाँ पे माइनस का थ्री है तो उधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। अब एक्स बराबर क्या हो जाएगा, अंडर रूट थ्री, तो यही हमारा इसका शून्यांक है। तो हमारे पे प्लस माइनस आ जाएगा, अंडर रूट आता है ना तो प्लस माइनस आता है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं under plus minus under root three जो है इसके शून्यांक होंगे, ठीक है। यहाँ पे अंडर रूट क्या है, plus minus under root three जो है पॉलिनोमियल्स के जीरो होंगे। अब यहाँ पर देखो ए वन अपॉन में A two is not equals to B one upon B two हो तो समीकरण निकाय का जो है कैसा हल होगा, हमारा कैसा होगा, यूनिक सॉल्यूशन होगा, ठीक है, यूनिक सॉल्यूशन होगा, यानी कि अद्वितीय हल होगा, सीधी सी बात है हिंदी में। अगले बात क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे जो समांतर श्रेणी चार दस सोलह बाईस खाली स्थान का ग्यारहवां पद खाली स्थान है।
अच्छा यहाँ पे दे दिया चार दस सोलह बाईस डैश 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 करके, इसका ग्यारहवां पद आपको निकालना है। यहाँ पे फॉर्मूला लगा दीजिए एन वाला, तो ए एन का आपका फॉर्मूला क्या होता है, आपका A plus A plus N minus one into D, ठीक है। अब देखो यहाँ पर ए क्या है, प्रथम जो आपका है चार लगा दीजिए ए की जगह, ए की जगह क्या लगाएगा चार। अच्छा एन की जगह, एन की जगह कौन सा पद पूछ रहा है, ग्यारहवां पद पूछ रहा है, तो यहाँ पे आप एन की जगह क्या लगाएँगे ग्यारह। और डी की जगह सार्वंतर डी कितना है, तो डी दस माइनस चार कर दीजिए छः आ गया, तो डी की जगह कितना लगाएँगे छः। अब इसको जब सॉल्व कर देंगे तो आंसर आ जाएगा, कमेंट करके मुझे बता देना, ठीक है। सारा कुछ बता दिया, कोई दिक्कत नहीं है, कैलकुलेशन मैथमेटिक्स आती है आपको, मैथमेटिक्स का पेपर सॉल्व कर रहे हैं, इतना तो आना चाहिए। यदि दो समरूप त्रिभुजों की ऊंचाई का अनुपात जो है चार नौ हो तो त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात जो है आपको बताना है। मॉडल पेपर 2023 मैंने सॉल्व करवाया हुआ है, उसमें ये क्वेश्चन आया हुआ है और मैंने इसको कंप्लीट सॉल्व करवाया, डिटेल्ड सॉल्यूशन। अगर मॉडल पेपर 2023 नहीं देखा और 2022 नहीं देखा तो आपने मॉडल पेपर नहीं, आपने बहुत कुछ नहीं देखा, समझे? ये बात ध्यान रखना है। अगर आप दसवीं के बोर्ड के एग्जाम देने वाले हैं, आपके लिए तो बहुत सारी चीज़ें मैं लाने वाला हूँ। अगर आप लोग 100% एक्टिविटी रखते हैं, अच्छे तरीके से पढ़ते हैं, यहाँ पर जो चीज़ें दी जा रही हैं, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ 2022 के पेपर पढ़िए, 2023 के पेपर पढ़िए, और उसके अलावा जो मतलब 2022 और 2023 के मॉडल पेपर पढ़िए, और उसके अलावा जो मैं आपको क्वेश्चंस दूँगा, चाहे आपका हिंदी हो, इंग्लिश हो, Social Science हो, साइंस हो, संस्कृत हो, जो भी है, सभी में आपको स्पेशल क्वेश्चंस दिए जाएँगे on the time, at the exam time, तो उनको पढ़ लेना, उनके बाहर कोई क्वेश्चन नहीं बनेगा, ठीक है। ये चीज़ हमें पता है, मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको नहीं पता है, मैंने बारहवीं वालों को बता दिया था। लास्ट टाइम हमने नाइन्थ से लेकर के नाइन्थ से लेकर के ट्वेल्थ तक को हमने बहुत विशेष पढ़ाई कराई थी, और जिसमें तीस हज़ार एक सौ पंद्रह बच्चे टॉपर्स लिस्ट में शामिल हुए थे, जिनकी परसेंटेज 90 से हमेशा ऊपर रही थी, 90% से ऊपर मायने रखता है। तीस हज़ार एक सौ पंद्रह बच्चे विद इन ए वन ईयर मैंने डाल दिए थे यूट्यूब पे। आज तक कोई भी इतिहास नहीं रच पाया, ये इतिहास मैंने रच दिया है। तो ये चीज़ आपको सोचनी चाहिए। और जो बंदा सब कुछ बता सकता है आपको, मैं हिस्ट्री बता सकता हूँ, साइंस बता सकता हूँ, केमिस्ट्री बता सकता हूँ, मैथमेटिक्स बता सकता हूँ, बिजनेस स्टडीज़ बता सकता हूँ, मतलब आर्ट्स कॉमर्स साइंस हर चीज़ हम बता सकते हैं आपको बेहतरीन तरीके से, तो पढ़ते रहिए। यहाँ पर जो है बिंदुओं दो तीन और चार एक के मध्य की दूरी, अरे डिस्टेंस फार्मूला यूज़ करना है, ये भी मैंने मॉडल पेपर में करवाया है, इसको करके देखना है आपको, मॉडल पेपर जरूर चेक करना है। अगर आपके पास लिंक नहीं है, आपके पास वीडियो नहीं है, आपके पास कोई दिक्कत है तो मुझे कमेंट करिए, कमेंट में हमेशा रिप्लाई दी जाती है, मैं आपको लिंक दूँगा, उस लिंक को देखिए, सब कुछ सॉल्यूशन आप कर पाएंगे। और यहाँ पे साइन स्क्वायर 45 प्लस में कोस स्क्वायर 40 का मान, 45 का मान आपको बताना है। बहुत इजी है, आप जानते हैं अच्छी तरीके से।
इसका मान क्या हो जाएगा आपका? Sine square forty five plus cos square forty five. तो देखो साइन स्क्वायर फोर्टी फाइव जो है आपका कितना हो जाएगा? Under root two by under root two by two हो जाएगा। और दूसरा जो है कोस स्क्वायर फोर्टी फाइव, यहाँ पे को, कोस जो है आपका फोर्टी फाइव कितना, साइन फोर्टी फाइव कितना होता है? Under root two by two, और कोस फोर्टी फाइव कितना? Under root two by two. अब दोनों को जब आपका एलसीएम सेम है, जब आप इनको ऐड करेंगे तो आपका निकलेगा क्या? दोनों का सेम वैल्यू निकल जाएगा, यानी कि इक्वल्स टू वन हो जाएंगे ये। ये जो 45 या 90 या 30 के जो मान निकालने के लिए ना अलग से वीडियो बनाया है, टेबल कैसे बनता है बहुत इजी तरीके से बताया है। अगर बोर्ड में भी है तो आप एक मिनट में टेबल बना सकते हैं पूरा का पूरा। तो एक मिनट में अगर टेबल बनाना चाहते हैं तो उस वीडियो को देख लेना, अगर लिंक नहीं मिलती तो मुझसे पूछ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किसी बाहरी बिंदु से वृत्त पर खाली स्थान स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। अब देखो एक वृत्त है, अगर मैं सपोज करूँ यहाँ पे सर्कल एक ड्रॉ करूँ, इस तरह का सर्कल है, ठीक है, और यहाँ पे दे दिया हमने बिंदु, ठीक है, इस बिंदु से, इस बिंदु से कितनी स्पर्श रेखा खींच सकते हो? तो हमारे को पता है कि इस बिंदु से अगर मैं लाइन खींचना चाहूँ तो यहाँ से एक खींच सकता हूँ ऐसे, और एक लाइन खींच सकता हूँ ऐसे, यानी कि दो ही स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती है। तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा कि यहाँ पर दो स्पर्श रेखाएं खींची जा सकती हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। यहाँ पर अब बड़े क्वेश्चंस आ गए हैं, वैसे तो छोटे क्वेश्चंस हैं लेकिन ज़्यादा डिस्क्राइब करने में समय लग जाएगा। दो संख्याओं का गुणनफल एक, एक हज़ार अस्सी है, उनका महत्तम समावर्त्य जो है तीस हो तो उनका लघुत्तम समावर्त्य ज्ञात करना है। H C F into S L C M वाला हमारा फॉर्मूला लगेगा, सीधा सीधा निकाल देंगे। वाई अगर एक है समीकरण, आपको इसका मान x का मान निकालना है, y की जगह एक रख दीजिए, अगर y की जगह एक रखूंगा तो ये दो ही रहेगा, यानी कि ये दो रहेगा तो प्लस का दो रहेगा, इधर जा कर के क्या हो जाएगा, इलेवन में से दो घट जाएगा तो यहाँ पे बचेगा नाइन, नाइन बचेगा, यहाँ पे three x plus two y equals to eleven है, यहाँ पे थ्री एक्स प्लस वाई की जगह वन रखूँ तो यहाँ पे टू ही हो जाएगा, क्योंकि दो में एक का गुणा करोगे तो दो ही आएगा, बराबर में वाई इलेवन आ जाएगा। तो यहाँ पे थ्री एक्स तो है ही हमारे पास में, ये प्लस का टू है उधर ले जाऊंगा तो इलेवन में से माइनस टू हो जाएगा, तो यहाँ पे थ्री एक्स बचा हुआ है, यहाँ पे हो जाएगा नौ, यहाँ पे एक्स बराबर नौ बटे तीन हो जाएगा, तीन से काट दूंगा तो यहाँ पे तीन आंसर आ जाएगा, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आ जाएगा थ्री। बहुपद एक्स स्क्वायर प्लस में फाइव एक्स प्लस सिक्स में शून्यांकों का योग और गुणनफल, यार आपका अल्फा और बीटा वाला जो है इसमें फॉर्मूला लगाना है। मॉडल पेपर जरूर देख लेना, उसमें आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। यहाँ पर अट्ठारह ए टू समांतर श्रेणी में है तो ए का मान आपको निकालना है, बहुत ही सिंपल सा है आपका अट्ठारह है, फिर इसके बाद में ए है, फिर टू है। नेक्स्ट जो है दी गई आकृति में ये क्वेश्चन जो है आप पढ़ लीजिए आराम से, दिक्कत नहीं है, जहाँ जहाँ सॉल्यूशन दूंगा वहाँ पे जा आपको डिस्क्राइब करूंगा। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बोलूँगा, आप मॉडल पेपर 2022 ठीक है, और 2023, ये देखना मत भूलना, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये सबसे बड़ा, ये 30 मार्क खान अगर बनना चाहते हो, 90 प्लस जाना चाहते हो तो ये चीज़ देख लेना। यहाँ पर निर्देशांक में भुज और कोटि क्या है सभी को पता है, एक्स और वाई को हम भुज और कोटि बोलते हैं। मान ज्ञात कीजिए, यहाँ पर आप इसका ट्रिग्नोमेट्री जो दिए गए हैं आपको, यहाँ पे टेन फोर्टी फाइव है, यहाँ पे साइन नाइन्टी है, और दोनों की वैल्यू निकालने का तरीका मैं बता चुका हूँ, उसके लिए स्पेशल वीडियो है, आप डिमांड कर सकते हैं, सब कुछ मिल जाएगा। खंबे की परछाई जो है खंबे की ऊंचाई के बराबर है, सूर्य का उन्नयन कोण निकालना है, बहुत सिंपल सा है यार, कितना बताऊं मैं, सारा डिस्क्राइब करूंगा तो बहुत लंबा वीडियो बन जाएगा। किसी वृत्त में थीटा कोण वाले त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल का सूत्र आपको लिखना है, तो किसी वृत्त में थीटा कोण वाले त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है आप अच्छी तरह से जानते हैं। और इसके बाद में शंकु के छिन्नक का आयतन ज्ञात करने का सूत्र, सारा कुछ अच्छा सूत्र सूत्र पूछा है, बहुत अच्छी बात है। मतलब यहाँ पे बेसिक निचोड़ दिया, अगर आपने नहीं पढ़ा है, आपने फॉर्मूले याद नहीं करी तो मैथमेटिक्स तो आपसे होने की नहीं है। तो इस सारे के, इन सभी के फॉर्मूले मैंने अपने मॉडल पेपर में आपको बता दिए हैं। इसके बाद आते हैं खंड बी में, यहाँ पे यूक्लिड विभाजन वाला क्वेश्चन है। उसके बाद में द्विघात बहुपद वाला जो है शून्यांक ज्ञात करने हैं, इसके मूल ज्ञात करने हैं। उसके बाद में जो है यहाँ पर आपको जो है ग्यारहवां पद जो है अंतिम पद से ग्यारहवां पद ज्ञात करना है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, मैंने करवाया हुआ है। ए बी सी समद्विबाहु त्रिभुज है तो इसमें सी कोण समकोण है, ठीक है, जो आपको आराम से सिद्ध कर देना है। A B square plus equals to two A C होता है, ये मैंने अभी मॉडल पेपर में कराया, इसको चेक कर लेना। इसके बाद जो है आपका बिंदु क्यू से एक वृत्त पर स्पर्श रेखा की लंबाई जो है इतनी दे रखी है, क्यू से केंद्र की दूरी 25 सेंटीमीटर है। आराम से एक वृत्त बनाइए, उसके बाद में उसको डिस्क्राइब कर लीजिए। दसवां क्वेश्चन है आपके सामने। देन ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, एक्स अक्ष पर वो बिंदु ज्ञात कीजिए जिसमें ये और ये है समदुरुस्त हैं, ठीक है, इक्विडिस्टेंस इसका मतलब बोलते हैं। टेन का मान दिया गया है और यहाँ पर जो है आपको टू ए जो है एक न्यून कोण है, ए का मान निकाल देना है। भूमि पर एक बिंदु है जो मीनार की, सारे क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन जो, अरे बाबा रे ये सारे क्वेश्चन, अरे भाई एक ही बात रिक्वेस्ट करूंगा, जिसने भी पेपर भेजा है मैं उससे रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज़ आप ये जो पेपर देख लेना, सारे एक भी प्रश्न नहीं छूटेंगे आपके। और बेसिक्स तो इतना समझाया मैंने, एक एक खोल करके लिखा हुआ, मतलब ऐसा नहीं कि हवा में बोल दिया मैंने ये इसको कर देना वो उसको कर देना, ऐसा कुछ हवा में नहीं है, सब कुछ बेसिक समझाया हुआ। तो यहाँ पे सारे क्वेश्चंस मैंने करवाए भैया, इनको आप देखिए, समझिए और पढ़िए, ठीक है। और खुद अगर आप पढ़ना नहीं चाहते तो फिर उसका कोई सॉल्यूशन मेरे पास तो नहीं है, आपके टीचर्स के पास, आपके पेरेंट्स के पास हो तो आप उससे वहाँ से हल पूछ लीजिए, आप अपने हिसाब से कर लीजिए, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो हमारे हिसाब से तो आपको पढ़ना पड़ेगा और पढ़ने के लिए study material कमी नहीं है, मैं आपको वही चीज़ दूंगा जो आपके बोर्ड में आएंगे। तो इन सब चीज़ों को पढ़ लीजिए, सारे क्वेश्चंस मैंने करवा दिए हैं, हर चीज़, यहाँ पे कोई क्वेश्चन छोड़ा नहीं, ये भी करवा दिया है, ये भी करवा दिया है, इसका अथवा पार्ट वाला भी यहाँ पर भी नहीं छोड़ा है, ठीक है, इसका भी अथवा पार्ट, ये जो सारे क्वेश्चंस आप देख रहे हैं अभी ऑन स्क्रीन इस पेपर में, ये जो अभी पेपर हुआ है अर्धवार्षिक का, इसके सारे क्वेश्चंस मैंने मॉडल पेपर में ही करवा दिया। अगर मॉडल पेपर जिसने बंदे ने, जिस बंदे ने भी मॉडल पेपर देखा, समझ लो कि वो अपना बंटाधार करके गया, क्योंकि अपना अर्धवार्षिक भी अच्छा करके जाएगा और उसको अभी से समझ में आ जाएगा तो अपना वार्षिक भी अच्छा करके जाएगा। तो ये आपका मॉडल पेपर है जो उसको ज़रूर देख लें, जिसमें हमने 2022 का भी सॉल्व करवाया था और 2023 का भी सॉल्व करवाया था। इन दोनों को ज़रूर चेक कर लें। ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट, हमेशा मैं बोलता हूँ किसी भी विषय का सॉल्यूशन जब हम डालते हैं बड़ी मेहनत लगती है भाई। ये सोच रहे हो कि मैंने तो फटाफट डेढ़ घंटे में सॉल्व कर दिया, डेढ़ घंटे में जब सॉल्व करूँगा ना, जब उसको हाथ से लिखूंगा, मैंने उसको अपने कंप्यूटर से टाइप कर करके बनाया है, एक एक चीज़ बनाई गई है, एक एक चीज़ लिखी गई है उसमें, तो समय लगता है, एक एक दिन लग जाता है एक एक मॉडल प्रिपेयर करने में, क्योंकि उसमें हम टाइप करते हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और ज़रूर आप मॉडल पेपर देख करके और अच्छी तरीके से सीख जाएंगे। अगर हम मॉडल पेपर देख लेते हैं तो कोई इशू नहीं होने वाला। Mathematics, science, Social Science, Hindi, किसी भी सब्जेक्ट में कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आपने मॉडल पेपर पहले से पढ़ लिए होते तो आपने जो विषय दिए हैं ना वो भी आप क्लियर कर चुके होते हैं बढ़िया परसेंटेज से। तो अभी भी आपके पास समय है, उनको जरूर करिए। Thank you very much, have a good day.